हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल सोश पर प्रहार में मैं हूँ अड़ोकेट सनी शर्मा और दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे डिस्चार्ज पर बात करने वाला हूँ दोस्तो जैसे कि आप लोगों को पता भी होगा कि कई बार जब आपके उपर कोई मुकदमा दर्ज हो जाता है लेकिन उसमें बेसिक फैक्ट सी नहीं होते है यानि कि प्राइम फेसिया वो मुकदमा आपके उपर बनता ही नहीं लेकिन फिर भी F.I.R. दर्ज हो जाती है तो ऐ एक रिटन एप्लिकेशन दे सकते हैं और वहाँ पर जो भी आपके उपर धाराये हैं जो कि गलत लगी हुई है या फिर पूरी तरह से भी डिस्चार्ज करने के लिए आप आवेदन कर सकते हैं अब इसके बाद कोट की पावर होती है कि यदि उसे ऐसा लगता है कि आपको दोश्मुक्त कर दिया जाना चाहिए तो आपको दोश्मुक्त कर देती हैं दोस्तो इसी डिस्चार्ज पर अभी अभी एक latest recent judgment आया है उस judgment की जानकारी आज की इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ कि डिस्चार्ज को लेकर के क्या judgment है क्या नियम क्या बताया गया है और आपके वो किस तरह से काम में आ सकता है तो दोस्तो यदि आपके उपर जूटी FIR दर जो गई है चाहे वो 498A की हो चाहे वो 376 की हो या फिर वो कोई और हो आपके लिए वीडियो बहुत ही एहम है बहुत ही important है आखरी तक वीडियो में बने रहेगा और यदि आपने अभी में इस बिए आपके द्र संधने डिश्चार्च के अपलिकेशन पर विचार करती है तो उस फडर मजिक्टेट को पावर होती है कि वह जोबी आरीविए उनको दोश्मुत कर सकता है लेकिन ऐसा करते समय यानि यहीदि असा करते समय तुकर उसके पर नरने लेते समय मजिस् देखने लग जा और evidence के base पर तैय करें आपको उस तरह से react नहीं करना है कि आप मामले का trial कर रहें आपको किवल ये देखना है कि शुरूँ है देख करके लगता ऐसा कि अपराद नहीं बनता तो उनको दोश्मुक्त कर दीजिए और यदि लगता है कि अपराद बनता है तो आ उन पर लगा दीजिए मामला आगे बढ़ा दीजिए charge frame कर दीजिए और अगर ये स्थिति आती है कि आपका संदे है कि हो सकता है इसने किया हो तो ऐसे case में भी आप charge frame कर दीजिए यानि कि discharge के time पर ये आप सोचते हैं कि मैं वहाँ पर evidence दिखांगा ये करूंगा वो भी है और prima facia ये मुकदमा बनता है या फिर संदे है कि अपराद आपके द्वारा किया गया है तो फिर ऐसे case में आपका discharge वहां से नहीं होगा तो दोस्तों ये बहुत ही important judgment है और अगर आपको लगता है कि आपकी lower quote उसका according नहीं चल रही है तो आप इस judgment का reference भी ले सकते हैं अपने मामले में यूज़ कुल होने पर अपने मामले में यूज़ करके इसका लाब बे उठा सकते हैं नेश वीडियो में नहीं लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं तब तक इन गुड़ बाई and thank you for watching, take care